आगरा के जीवनी मंडी सहीत शहर के पांच अलाकों में सीवर लाइन डालने के लिए की गई खुदाई लोगों की मुसीबत का सबब बन गई है एक साथ शहर की इतनी सारी सढकों को खोद दिये जάνे पर हजारों की संक्या में लोगों को रोजाना परिशानी का सामना करना पड़ रहा है एक बार फिर आगरा शहर की सढकों पर वाहन चलाना दुरबर हो गया है शेहर में पाँच स्थानों पर सीवर लाइन डालने के लिए जन निगम ने खुदाई शुरू कर दी है जिससे वहनों और रहागिरों के साथ दुकानदारों और शेत्री लोगों की मुश्किले काफी बढ़ गई हैं सम्मंदित विभाग और सरकारी अफसरों की कारेपनाली को देखते हुए ऐसा लगता है कि जनता को इन सबी दिक्कतों का अभी और सामना करना पड़ेगा गौरत लब है कि जीवनी मंडी शेत्र में पानी और सीवर की समस्या काफी समय से बनी हुई थी जिसको देखते हुए जल संस्थान द्वारा पानी और सीवर की पाइपलाइन डाली जा रही है जो कारे एक अक्टूबर तक पूरा होना था लेकिन काम इतनी धीमी गती से किया जा रहा है कि लगता है शेत्रवासियों को अभी कुछ दिन और दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा वह सिंगल रोड होने के कारण वाहन चालकों को भी काफे दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है अब देखने वाली बात यह है कि जहां एक तरफ आगरा शहर को स्मार्ट सिटी बनाने के लिए कहा जा रहा है वहीं दूसरी और हमारे शहर की सड़कों की हालत कुछ और ही बया कर रही है तूटी सड़कें यह तो हाल है आगरा शहर का तो फिर किस तरह हम अपने शहर को स्मार्ट सिटी का दर्जा दे पाएंगे हम मौझूद हैं समय जीमनि मंडी 6 तर में यहाँ पर की लोगों के लिए पानी की समस्या काफी बिकराद लूप ले चुकी है जिसको दूर करने के लिए जलकल द्वारा पानी की पाएबलाइने भी डाली जा रही है आप देख सकते हैं कि यहाँ पर यह पानी के पाएबला दंक से नहीं कर रहा है। आप देख सकते हैं कि यहां से आवा गर्मन करने वाले लोगों को भी किस तरीके से दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। शेतवासी में कहना ये है कि बंवे रोड होने के कारण इसको यहां पर एक एफा राफ्ता निकालना चाहिए था कि लोगों को किसी भी दिक्कत या परिशानी का सामना ना हो सके। आगरा से प्राद रपान नूश के लिए सोनु कस्यप की रिपोर्ट है।